मानव होना या मानवता का होना छोटी मोटी बात नहीं, ये कोई सामान्य स्थिति नहीं है, बहुत बड़ी बात है, बहुत दुर्लभ बात है कि कोई जीव मनुष्य के रूप में जन्म पा जाए। और यदि मनुष्य के रूप में जन्म पा जाए तो उसके शरीर की मानवता ही उसके लिए दुर्लभ रत्न है, अमूल रत्न है। या अन्य शब्दों में कहा जाए तो मानवता ही उस मानव शरीर की पूंजी है जो दुर्लभ है। सवाल ये किया जाए कि कितनी दुर्लभ है? इतनी दुर्लभ है कि देवता भी मनुष्य रूप में जन्म पाने के लिए लालायित रहते हैं। मनुष्य का ही शरीर ऐसा है जो सभी कार्य करके, मन चाहे कार्य करके, मन चाहे परिणाम पा सकता है। अब ये विचार करने की बात है कि यदि मानव शरीर इतना दुर्लभ है, इतना महत्वपूर्ण है और मानवता इतनी महत्वपूर्ण पूंजी है, तो फिर इसे निभाने के लिए कितनी सजगता चाहिए, कितनी सतर्कता चाहिए, कितनी कोशिश चाहिए। निश्चित ही मानवता को निभाने के लिए निरंतर प्रयासरत रहने की आवश्यकता होती है। किसी बड़े उद्देश्य को पूरा करने के लिए बड़े प्रयास की आवश्यकता होती है और बड़े प्रयास के लिए बहुत बड़े धैर्य की आवश्यकता होती है। कर्मशीलता, धैर्य, तारतम्यता, निरंतर प्रयासरत रहने की प्रक्रिया मनुष्य को क्षण प्रतिक्षण आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करती है, प्रेरित करती है। और यह मानवता इतनी दुर्लभ है कि जिसे खो देना बड़ा आसान सा होता है। इसे संभाल कर रखना बहुत कठिन है। एक साधना है, एक तपस्या है, परंतु इतनी भी कठिन यह साधना और तपस्या नहीं है कि जिसके लिए प्रयास न किया जा सके। परंतु यह तो सच है कि इतनी बड़ी तपस्या को पूरी करने के लिए बड़े धैर्य के साथ निरंतर प्रयासरत रहना ज़रूरी होता है। इस सृष्टि में उत्पन्न सभी मानव रूप में जन्मे शरीर सभी प्रकार के सत्कर्म सद्गुणों से ओतप्रोत, सत राहों सदचरित्रों से ओतप्रोत क्रियाकलाप एवं गतिविधियाँ करने के लिए स्वतंत्र हैं। यही स्वतंत्रता उन्हें संपूर्ण विश्व के सभी जीवों से मनुष्य को पृथक करती है। यदि इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है, इतना महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त हुआ है, इतना बड़ा सुअवसर मिल गया है, इतनी बड़ी सामर्थ्य प्राप्त हो गई है, इतनी महत्वपूर्ण बुद्धिमत्ता प्राप्त हो गई है, विवेकशीलता प्राप्त हो गई है, तो निश्चित ही इसे निभाना ही चाहिए। यदि मानवता को परित्यजित कर दिया जाए, मन मानवता को त्याग दिया जाए, मानवता की विचारधाराओं को, सिद्धांतों को, गतिविधियों को, कर्तव्यों को भुला दिया जाए, विस्मृत कर दिया जाए, तब इस शरीर में बचेगा ही क्या? यह शरीर तो केवल एक घट है, जिस घट के माध्यम से कार्य करने के लिए अवसर मिले हैं। जैसे कार्य किए जाते हैं या किए जाएँगे, वैसे ही परिणाम प्राप्त होते हैं। अनेकों लोग अपने अपने हिसाब से कार्य करते हैं, अपने अपने हिसाब से जीवन चलाते हैं, अपने अपने हिसाब से जीवन शैली निर्धारित करते हैं, अपने अपने हिसाब से कार्य करने के उपरांत अपने अपने हिसाब से परिणाम प्राप्त करते हैं और अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं।